अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस घंटे के बटन को भी दबा दीजिए ताकि आपको मेरी नई नई वीडियोस मिलती रहें और ये बिल्कुल फ्री है। हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे चैनल कुक विद हार्ट में। आज हम बना रहे हैं दो बहुत ही टेस्टी और एकदम डिलीशियस mug cake. तो आज की इस वीडियो में हम बनाएंगे chocolate mug cake और वेनिला mug cake. बहुत ही इजी रेसिपी है, सिर्फ 2 मिनट में ये एक mug cake घर पे बनके तैयार हो जाते हैं। इसका टेस्ट बहुत ही अच्छे रहते हैं, तो ये सुपर टेस्टी और एकदम मॉइस्ट mug cake बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम बनाएंगे वेनिला mug cake. तो मैंने यहाँ पर एक मग ले लिया है। इसके अंदर सबसे पहले हम डालेंगे Maida. तो मैं यहाँ पर 4 टेबलस्पून यानी कि 4 बड़े चम्मच Maida डाल रही हूँ। यहाँ पर परफेक्ट मेज़रमेंट लेना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इससे जो हमारा ये केक है ये बहुत ही सॉफ्ट और एकदम परफेक्ट बनेगा। अगर आपके पास ये मेजरिंग स्पून अवेलेबल नहीं है तो आप कोई भी चाय के चम्मच से सभी चीज़ों को अच्छे से मेज़र कर सकती हैं। और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे 3 बड़े चम्मच पिसी हुई चीनी यानी कि 3 टेबलस्पून शुगर पाउडर। अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करती हैं तो आप ज़्यादा भी ऐड कर सकती हैं, चॉइस आपकी है। और अब हम इसमें डालेंगे बेकिंग पाउडर। तो मैं यहाँ पर 1/4 टीस्पून बेकिंग पाउडर यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास मेजरिंग स्पून अवेलेबल नहीं है तो आप इसमें 2 चुटकी बेकिंग पाउडर डाल दें, वो भी लगभग सेम ही क्वांटिटी रहेगी। और अब हम इसमें डालेंगे 1/8 टीस्पून बेकिंग सोडा यानी कि करीब 1 चुटकी बेकिंग सोडा डाला है मैंने। अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे क्रीम। तो मैंने यहाँ पर 1 बड़ा चम्मच यानी कि 1 टेबलस्पून अमूल क्रीम डाला है। आप चाहें तो घर की मलाई भी यूज़ कर सकती हैं। 1 टेबलस्पून हम इसमें डालेंगे रिफाइंड ऑयल। आप चाहें तो यहाँ पर मेल्टेड बटर भी यूज़ कर सकती हैं। हाफ टी स्पून हम इसमें डालेंगे विनेगर, इससे हमारा केक बहुत ही अच्छे से फूलेगा। हाफ टी स्पून हम इसमें डालेंगे वेनिला एसेंस, इससे बहुत ही अच्छा केक में टेस्ट आएगा और इसकी खुशबू भी बहुत ही अच्छी आती है। अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेते हैं। और यहाँ पर हम इसमें थोड़ा थोड़ा दूध डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे। टोटल यहाँ पर मैंने आधा कप दूध लिया है और आप यहाँ पर इसका टेक्सचर देख सकते हैं कितना परफेक्ट दिख रहा है। बहुत ही अच्छे से हमें इसे मिक्स करना है, इसमें बिल्कुल भी लम्ब्स नहीं रहे, इस बात का बिल्कुल ख्याल रखें। मैं यहाँ पर चम्मच से भी इसकी कंसिस्टेंसी आपको दिखा देती हूँ। देखिए कितनी ईजिली फ्लोइंग कंसिस्टेंसी है इसकी। परफेक्ट ही हमारा बैटर बन के तैयार है। तो अब हम इसे माइक्रोवेव में रखेंगे। माइक्रोवेव की फुल पावर पे हम इसे 2 मिनट के लिए माइक्रोवेव करेंगे।
जब तक हमारा वनीला केक माइक्रोवेव हो रहा है, हम chocolate cake का भी बैटर बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक मग ले लिया है। इसके अंदर सबसे पहले हम डालेंगे 4 टेबलस्पून यानी कि 4 बड़े चम्मच Maida, 3 टेबलस्पून यानी कि 3 बड़े चम्मच हम इसमें डालेंगे sugar powder. Chocolate mug cake का सबसे मेन इंग्रेडिएंट यहाँ पर हम डालेंगे कोको पाउडर। तो मैं यहाँ पर 2 बड़े चम्मच यानी कि 2 टेबलस्पून कोको पाउडर ऐड कर रही हूँ। अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेते हैं और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया ये दिख रहा है। तो अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे बेकिंग पाउडर। मैं यहाँ पर 1/4 टीस्पून बेकिंग पाउडर यूज़ कर रही हूँ। अच्छे से हम इसे फिर से मिक्स कर लेते हैं। 1 पिंच के करीब मैंने यहाँ पर बेकिंग सोडा भी ऐड कर दिया है। और अब हम इसमें डालेंगे 1 टेबलस्पून क्रीम, 1 टीस्पून हम इसमें डालेंगे विनेगर। और अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके दूध ऐड करेंगे। टोटल यहाँ पर हम इसमें आधा कप दूध ऐड करेंगे और अच्छे से हम इसे मिक्स करेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स नहीं रहे। मैं यहाँ पर कैमरे के सामने 1 टीस्पून ऑयल डालना भूल गई हूँ, लेकिन मैंने यहाँ पर बाद में इसमें 1 टीस्पून ऑयल भी डाल दिया था। तो आप भी इसके अंदर 1 टीस्पून ऑयल डाल दें, इससे हमारा केक बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट और फूला हुआ बनेगा। ये हमारे chocolate mug cake का भी बैटर रेडी है। 2 मिनट हो चुके हैं, माइक्रोवेव के कुकिंग प्रोसेस भी बंद हो चुकी है। तो अब हम ये वनीला केक को निकाल लेते हैं और सेम इसी प्रोसेस से हम ये chocolate mug cake को भी माइक्रोवेव करेंगे फुल पावर पे 2 मिनट के लिए। दोनों टाइप के mug cake को हमने माइक्रोवेव कर लिया है और एक नाइफ़ के हेल्प से हम इसे चेक करेंगे। केक के सेंटर में हमने नाइफ़ को बिल्कुल नीचे तक लगा के देखा है, नाइफ़ बिल्कुल क्लीन निकल रहा है। हमारे केक ये बहुत ही परफेक्टली कुक हो चुके हैं। तो आप चाहे तो इसे ऐसे ही सर्व कर सकती हैं। इनका लुक और थोड़ा सा बढ़ाने के लिए मैं यहाँ पर इनको थोड़ा सा गार्निश करूँगी। तो वनीला केक पे हम डालेंगे मेल्टेड वाइट चॉकलेट और chocolate cake पे हम डालेंगे चॉकलेट सिरप। दोनों ही केक का लुक और बढ़ाने के लिए हम इस पर डालेंगे क्रश किया हुआ जेम्स। और ये हमारे सिर्फ 2 मिनट में बहुत ही टेस्टी और एकदम डिलीशियस mug cake बन के तैयार है। और ये दोनों ही केक को मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं कितने सॉफ्ट ही हमारे केक बने हैं। और अगर आप इसे बिना माइक्रोवेव के बनाना चाहती हैं तो आप ऊपर आई बटन पर क्लिक करके मेरे विदाउट माइक्रोवेव के mug cake की रेसिपी देख सकती हैं। उसमें मैंने बिना माइक्रोवेव के ये mug cake को बनाया है। बहुत ही ईजिली ये बन जाते हैं, बहुत ही कम टाइम में बन जाते हैं और गर्मा गर्म ये केक बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो आप इस डिलीशियस और एकदम ईजी रेसिपी को अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए। कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कि आपको मेरी बहुत ही ईजी और एकदम हेल्दी रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी 2 मिनट में झटपट बनने वाले mug cake की रेसिपी पसंद आए तो मेरी वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.